So hello guys, welcome to the Trade Zone. आज 5K capital challenge का यह चौथा दिन है और आज के दिन banknifty का एक्सपायरी है। तो जैसा कि देख सकते हो कि मार्केट सुबह से अभी अच्छा खासा नीचे फॉल किया है स्लोली स्लोली करके। उसके बाद से मार्केट साइडवेज है और मार्केट गैप अप ओपन हुआ था और उसके बाद से थोड़ा सा डाउन आया है। उसके बाद मार्केट पूरी तरीके से साइडवेज हो गया है और प्रीमियम में थोड़ा भी मूवमेंट नहीं कर रहा है। तो अभी फ़िलहाल मैंने एक ही ट्रेड लिया था जिसमें मैं कॉस्ट टू कॉस्ट हूँ। अभी मैं आपको दिखा दूँ, उसमें मैंने लिया था, उसको मैं दिखा दूंगा, अगर आप लोगों को अगर ये होगा तो दिखा दूंगा। इसमें सिक्सटी फाइव रुपीज़ प्लस पे मैं एग्जिट कर गया हूँ क्योंकि मार्केट में मूवमेंट नहीं हो रहा था, प्रीमियम है वो डीके हो रहा था, इसी वजह से मैंने उसको होल्ड नहीं किया, मैंने कॉस्ट टू कॉस्ट उसको निकाल दिया। मार्केट नीचे जा भी नहीं रहा था, पुट का मैंने उसमें ट्रेड लिया था, मार्केट नीचे जा भी नहीं रहा था। इस ये जो देख सकते हो साइडवेज मार्केट में पूरा फंस गया था। तो उसके बाद मैंने उसको कॉस्ट टू कॉस्ट निकाल दिया ताकि लॉस ना हो मुझे उसमें। तो अभी फिर से हम लोग ट्राई करेंगे एक आध ट्रेड और लेने का, जो कोई अच्छा सा प्रॉफिट करने का ट्राई करेंगे। अगर देखेंगे कोई अच्छा सा सेटअप बनेगा तो वहाँ पे हम लोग ट्रेड लेने का ट्राई करेंगे। तो ये फाइव के कैपिटल चैलेंज का ये चौथा दिन है और, और पिछले तीन दिनों में क्या हुआ वो आप लोग को पता ही है, नहीं पता हो तो आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, आप लोग को समझ में आ जाएगा। अभी फिलहाल मैं आज nifty में ट्रेड करने का ट्राई कर रहा हूँ, दो लॉट या चार लॉट से ट्रेड करूँगा आज, देखते हैं क्या होता है। हीरो जीरो भी करने का आज ट्राई करूँगा। तो अभी फिलहाल मैंने nifty का एक यहाँ पे ऑप्शन चेन फिलहाल मैंने nifty का यहाँ पे इंडेक्स ओपन कर रखा है, यहाँ पे एक प्रीमियम भी ओपन कर रखा है कॉल का, एक यहाँ पे पुट का भी है। पुट का मैंने बहुत ही छोटा प्रीमियम ऐड करके रखा है, इसमें मैं ट्राई कर रहा हूँ हीरो जीरो ट्रेड करने का, अगर होगा तो करने का ट्राई करूँगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कोई सेटअप बनेगा तो हम लोग ट्राई करते हैं ट्रेड करने का। सो गाइस जैसा देख सकते हो कि ये अच्छा खासा यहाँ पे रेसिस्टेंस के पास आया है यहाँ पे, और मैं यहाँ पे बाई करने वाला हूँ। एक हीरो जीरो ट्रेड आज ट्राई करूँगा। नौ रुपये के समथिंग का ये प्रीमियम चल रहा है, मैं इसको नौ रुपये के आसपास बाई करने का ट्राई कर रहा हूँ अभी फ़िलहाल, अगर हो जाएगा तो ठीक है, तो देखता हूँ अगर ये बाई हो जाएगा तो। तो गाइस जैसा कि देख सकते हो कि फिर से ये अपने प्राइस पे आया हुआ है नौ रुपये के आसपास, अभी फिर आया था तो मैंने लिमिट हटा दिया था, तो अभी मैं फिर से बाई करने का ट्राई करता हूँ। अभी थोड़ा सा इसको देखता हूँ, यहाँ तक ऊपर जाने का वेट कर रहा हूँ, तो थोड़ा सा देखता हूँ इस बार, इस बार पक्का ले लूँगा। चलो मैंने बाई कर लिया है, आठ पंचानवे के आसपास मैंने बाई किया है। चलो देखते हैं क्या होता है। स्टॉप लॉस अभी मैं इसमें पाँच रुपये के आसपास रहेगा, ठीक है, तो ज़्यादा बहुत ही छोटा स्टॉप लॉस रहेगा, हालांकि मैं लगाऊंगा नहीं अभी स्टॉप लॉस, मैं देखता हूँ क्या होता है। स्टॉप लॉस अभी इतनी जल्दी लगाऊंगा नहीं, चलो देखते हैं। अभी फ़िलहाल बहुत ही छोटा प्रीमियम है, चार लॉट से लिया हूँ, हंड्रेड क्वांटिटी है, पंद्रह बीस के आसपास हमारा टारगेट रहेगा कि पंद्रह तक भी जाएगा तो इसको सेल करने का ट्राई करेंगे, ठीक है। तो चलो देखते हैं क्या होता है। थोड़ा बहुत प्रॉफिट में ही चल रहे हैं, चांस है कि यहाँ, यहाँ से रेसिस्टेंस से नीचे आ सकता है मार्केट, यही देख के मैंने ट्रेड लिया है क्योंकि यहाँ पे बार बार आके नीचे आ रहा था, तो वही देख के मैंने लिया है। छोटा प्रीमियम है तो ज़्यादा बहुत बड़ा लॉस होने का इसमें वो नहीं है, इसीलिए मैंने यहाँ पे लिया है। थोड़ा बहुत प्रॉफिट में ही चल रहे हैं अभी, देखते हैं क्या होता है।
अभी तो फ़िलहाल ये अप निकल रहा है और इसका प्रीमियम कुछ खास डाउन नहीं हो रहा है, पता नहीं क्यों, लेकिन जो भी हो चलो देखते हैं क्या करता है। banknifty देखते हैं क्या कर रहा है। banknifty अभी फ़िलहाल कुछ भी नहीं कर रहा है, चलो देखते हैं फ़िलहाल अभी क्या होता है। इसमें यहीं से एग्जिट कर देंगे अगर थोड़ा भी हमको गड़बड़ लगा तो, अगर निकला तो देखा जाएगा क्या होता है। मेरे को जहाँ तक उम्मीद है कि ये जो पॉइंट है ना यहाँ पे थोड़ा सा रुकेगा, उसके बाद नीचे आएगा और प्रीमियम ज़्यादा डिके करेगा तो हम लोग बाहर आ जाएंगे। ओके, देखो मैं ले लिया हूँ तो ये नीचे जाने का ट्राई नहीं कर रहा है। आठ रुपये का लो लगाया था, देखो यहाँ पे गया, देखो प्रीमियम बढ़ नहीं रहा है, लेकिन यार दिक्कत है। पुट का देखो कॉल का प्रीमियम कितना जल्दी डिक्रीज कर रहा है, देखो कॉल का प्रीमियम कितना जल्दी डिक्रीज कर रहा है, लेकिन पुट का प्रीमियम नहीं बढ़ रहा है। हंड्रेड सौ स्पाइक लगाएगा ये, एक सौ दस, एक सौ दस के आसपास चल रहा है। चलो एक सौ पैंतीस, डेढ़ सौ गिरेगा, एक सौ सत्तर। चलो बढ़िया, अब मैं स्टॉप लॉस लगा ले रहा हूँ, स्टॉप लॉस अब मैं लगा ले रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे स्टॉप लॉस लगा ले रहा हूँ। चलो स्टॉप लॉस मैं इस कैंडल का लो लगाता हूँ नौ पंद्रह पे। चलो प्रॉफिट में तो अभी दिखा ही रहा है, चलो देखते हैं क्या होता है। स्टॉप लॉस को ट्रेल करेंगे, चलो निकल रहा है, चलो निकल रहा है। नौ पचहत्तर पे स्टॉप लॉस हो गया है हम लोग का। अब हम लोग कॉस्ट टू कॉस्ट आ चुके हैं। यहाँ से अगर स्पाइक लगाया है ना तो बहुत अच्छा निकलेगा, स्पाइक लगाएगा तब दो सौ रुपया ढाई सौ रुपया तो प्रॉफिट दे रहा है, लेकिन चांस है यहाँ से स्पाइक लगा के जाए निकले। स्टॉप लॉस को हम सोचे हटा दूँ, बुक करने में सही रहेगा। स्टॉप लॉस हटा रहेगा ना तो बुक करने में बनेगा, स्टॉप लॉस ट्रेल करने के चक्कर में है ना बुक नहीं हो पाता है पूरा टारगेट। तो वेट करते हैं, मार्केट फॉल कर रहा है, टारगेट हमारा थोड़ा सा बड़ा है, कम से कम पाँच सौ छः सौ रुपया प्रॉफिट इसमें दे तभी हम लोग बुक करेंगे, वरना नहीं बुक करेंगे, ठीक है। तो फ़िलहाल देखते हैं क्या होता है, निकलने देते हैं। दो सौ रुपये अढ़ाई सौ रुपये तो प्रॉफिट चल रहा है, लेकिन इतना छोटा प्रॉफिट लेके क्या ही करेंगे। स्टॉप लॉस लगा दूँ क्या, समझ नहीं आ रहा है स्टॉप लॉस लगाऊँ या नहीं लगाऊँ।
चलो स्टॉप लॉस लगा के रखते हैं यहाँ पे नौ सत्तर के आसपास। अगर मान लो सपोज यहाँ से मार्केट रिवर्स भी होगा ना तो हम लोग लॉस में नहीं रहेंगे, ठीक है। इसलिए मैंने स्टॉप लॉस को लगा दिया है, इसको ट्रेल करेंगे। चलो देखते हैं क्या होता है। पुट का कॉल का प्रीमियम तो कंटिन्यूसली गिर रहा है, लेकिन पुट का प्रीमियम नहीं बढ़ रहा है। एक्चुअली ये इसलिए नहीं बढ़ भी रहा है क्योंकि ये प्रीमियम काफ़ी छोटा है ना, इस वजह से भी ये नहीं बढ़ रहा है। लेकिन देखो क्या होता है अभी फ़िलहाल। स्टॉप लॉस हिट ना कर दे, देखो देखो देखो, स्टॉप लॉस हिट ना कर दे, स्टॉप लॉस हिट ना कर दे। देखते हैं क्या होता है। एक रुपये का फ़र्क आ रहा है, नौ सत्तर पे है, दस सत्तर चल रहा है। देखो हम लोग कॉस्ट टू कॉस्ट हैं अभी, ठीक है। अगर मार्केट यहाँ से निकलेगा तो जाएगा, नहीं निकलेगा तो हम लोग का लॉस नहीं होगा, ठीक है। और इससे ज़्यादा हम लोग क्या ही बोल सकते हैं। चलो दो सौ ढाई सौ रुपया प्रॉफिट दे रहा है। स्पाइक एक लगाए ना, एक स्पाइक लगाए ना तो मज़ा आ जाएगा। दो सौ बीस रुपया इसमें प्रॉफिट दे रहा है। ऑलमोस्ट नौ आठ रुपया नब्बे पैसे के आसपास हमारा बाइंग है, लेकिन ये गलत कर रहा है। अब ये गलत कर रहा है, स्टॉप लॉस ले जाएगा हम लोग का। हम लोग को दो सौ रुपया भी बुक कर लेना चाहिए था, लेकिन क्या लगता है स्टॉप लॉस ले लेगा? ले लेगा स्टॉप लॉस, स्टॉप लॉस ले लेगा। हाँ बोला था स्टॉप लॉस ले लेगा। कोई नहीं कोई नहीं, वो ऑलमोस्ट अस्सी रुपये के प्रॉफिट पे निकल गए हैं यार। दो सौ रुपया ढाई सौ रुपया बुक कर लेना चाहिए था ना, स्टॉप लॉस हिट करके ही जाएगा, दिक्कत यही है यार। चलो कोई नहीं, चलो देखते हैं एक और कोई अपॉर्चुनिटी मिलता है तो फिर ट्राई कर। सो गाइस जैसा कि देख सकते हो कि अच्छा खासा ब्रेकआउट किया है मार्केट, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं अगर कोई ट्रेड बनता है तो लेने का ट्राई करते हैं अभी फ़िलहाल। तो इसमें हम लोग एंट्री करने का ट्राई करते हैं। तीस पे आएगा तो हम लोग ट्राई करेंगे लेने का। यहाँ पे मैं लिमिट में बाई में लगा देता हूँ। चलो देखते हैं क्या होता है, यहाँ पे बाई हो रहा है कि नहीं। सत्ताईस के आसपास मैंने लगाया है, मे बी अगर इसको बाई होना होगा तो हो जाएगा। यहाँ पे थोड़ा सा वेट करते हैं, देखते हैं बाई हो जाए तो बढ़िया है। और छोटा सा स्टॉप लॉस के साथ हम लोग काम करेंगे। दो ही लॉट मैंने लगाया है बाई में। चलो देखते हैं क्या होता है। अभी तक तो बाई नहीं हुआ है और रिजेक्शन लग गया है, अच्छा खासा रिजेक्शन लग गया है। चलो देखते हैं, फ़िलहाल तो बाई नहीं हुआ अभी तक, लेकिन अब में भी बाई हो सकता है। एकदम प्राइस पे आ गया हमारे और हमारा बाई हो चुका है। चलो देखते हैं क्या करता है। रिजेक्शन लग गया है और ये गलत जा रहा है।
देखो ये रिजेक्शन लग गया है और ये गलत ट्रेंड में हमारा जा रहा है। सत्ताईस पे बाई हुआ है, चलो देखते हैं, स्टॉप लॉस हम लोग लगा लेते हैं बीस के आसपास का नहीं, इस कैंडल के लो का स्टॉप लॉस हमारा रहेगा तेईस के आसपास का, क्योंकि इसको इस कैंडल के अगर लोगों को ब्रेक कर देगा ना तो हमारा, अरे भाई साहब स्टॉप लॉस ले गया हम लोग का। चलो हम लोग इस बार एंट्री ले लिए हैं चार लॉट से, देखते हैं चलो क्या होता है, देखते हैं इस बार। पुट साइड में इस बार एंट्री बना लिया क्योंकि इसमें रिजेक्शन लगा बहुत बड़ा, तो ये देखिए मैंने पुट साइड में एंट्री लगाया बनाया है। स्टॉप लॉस हम लगा लेते हैं उन्नीस पे स्टॉप लॉस है, तेईस पे बाइंग है। चलो देखते हैं पहले ट्रेड में हम लोग का कितना का लॉस है, ऑलमोस्ट दो सौ बारह रुपये का। चलो देखते हैं इसमें क्या होता है अभी फ़िलहाल। फ़िलहाल देखते हैं क्या होता है अभी इसमें। इसमें अगर प्रॉफिट निकलेगा तो ठीक है, वरना कोई बात नहीं है। ये लास्ट ट्रेड है हम लोग का, ये हम लोग का लास्ट ट्रेड होगा, इसके बाद हम लोग कोई भी ट्रेड नहीं करने वाले हैं। कम से कम पाँच छः सौ रुपये का इसमें प्रॉफिट का ये रहेगा, पाँच से छः सौ रुपये का इसमें टारगेट रहेगा प्रॉफिट का, और उससे ज़्यादा कुछ नहीं रहेगा। कॉल साइड मार्केट निकला था लेकिन बहुत बड़ा रिजेक्शन लगा दिया कॉल साइड में, दिक्कत यही हो गया, कॉल साइड रिजेक्शन लग गया था। चलो थोड़ा बहुत तो प्लस में अभी आ रहा है, लेकिन प्रीमियम में मूवमेंट नहीं हो रहा है यार, पता नहीं क्या दिक्कत है यार, प्रीमियम क्यों नहीं मूवमेंट कर रहा है। देखते हैं क्या होता है आज। फिर से इक्कीस रुपये के आसपास प्रीमियम आ गया है यार, उन्नीस पे करता हूँ, तेईस का है ना तो उन्नीस पे रखता हूँ। चलो देखते हैं क्या होता है। देखो ये रिजेक्शन लगा है ना, इसलिए मैंने यहाँ पे पुट में एंट्री बनाया है। यहाँ पे बहुत बड़ा हैमर बना दिया है, हैमर को देख के मैंने एंट्री बनाया है, कोई बहुत बड़ा रीज़न नहीं है यहाँ पे। और ये निकलेगा तो बहुत अच्छा निकलेगा, लेकिन ये निकलना नहीं चाह रहा है ना यार, बिल्कुल भी निकलना नहीं चाह रहा है। देखो अब ये कैंडल क्या करता है। तेईस सौ रुपये के समथिंग में, बाईस तेईस सौ रुपये के समथिंग में हमारा एंट्री बना है। चलो देखते हैं, ये कैंडल बता देगा जो भी करना होगा। चलो देखते हैं क्या होता है।
ये हम लोग का तीसरा या चौथा ट्रेड है, ध्यान में नहीं है मेरे को, ये तीसरा या चौथा ट्रेड ऐसे ही है। ये चार लॉट से मैंने लिया है और जैसा कि देख सकते हो कि ये चौथा ट्रेड है हम लोग का, चौथा ट्रेड है। चलो देखते हैं क्या होता है। निकल नहीं रहा है अभी, कुछ भी कुछ भी नहीं कर रहा है अभी, प्राइस पे ही ऑलमोस्ट थोड़ा सा प्रॉफिट दिखा रहा है, फिर लॉस में दे दे रहा है। बीस का स्टॉप लॉस है, तेईस पे बाई है। चलो देखते हैं क्या होता है। एक बार फॉल यहाँ से आ जाए ना तो मज़ा आ जाएगा, बहुत बढ़िया टारगेट देगा अगर फॉल आएगा तो। लेकिन मार्केट में मोमेंटम नहीं है ना, दिक्कत यही है। यहाँ पे ये हम लोग का कॉल वाला एंट्री बेकार हुआ है, कॉल वाले एंट्री में नहीं लेना चाहिए था हम लोग को। लेकिन छोटा सा स्टॉप लॉस गया है, कोई नहीं, छोटा सा स्टॉप लॉस गया है कॉल वाले में हम लोग का, कोई बहुत बड़ा स्टॉप लॉस नहीं गया है। थोड़ा सा भी मूव नहीं कर रहा है, थोड़ा सा भी निकलता प्राइस पच्चीस छब्बीस भी निकलता तो स्टॉप लॉस को ट्रेल करते, लेकिन वो भी नहीं कर रहा है, मौका ही नहीं दे रहा है यार नीचे आने का। चांस लग रहा है फिर स्टॉप लॉस ना ले जाए। इक्कीस पे आ गया यार, फिर स्टॉप लॉस ले जाएगा, स्टॉप लॉस ले जाएगा, फिर हमको लग रहा है स्पाइक लगाएगा। हटा दूँ क्या स्टॉप लॉस? हटाना सही नहीं रहेगा ब्रो, स्टॉप लॉस लगाना एकदम सही नहीं है। अभी मार्केट ट्रैप फिर ट्रैपिंग ट्रैपिंग खेलने लगा है, तो अभी चलो देखते हैं क्या करना है नहीं करना है। अभी ये भी ट्रेड हम लोग का गड़बड़ जा रहा है। ये लास्ट ट्रेड होगा, जो भी होना होगा। इसमें ऑलमोस्ट तीन सौ रुपये का रिस्क है, ज़्यादा का नहीं है, तीन सौ रुपये के आसपास का रिस्क है इसमें। ले लेगा स्टॉप लॉस, ले लेगा, ले, ले लेगा, ये ले लेगा, बोला ना स्टॉप लॉस ले लेगा, कहीं भी मौका नहीं दे रहा है। तीन सौ तीस रुपये का लॉस इसमें, टोटल चार सौ रुपये का लॉस हो चुका है। देखो यहाँ टोटल चार सौ, तीन सौ संतानवे रुपये के आसपास का लॉस आज का हमारा हो चुका है, ठीक है। और हम लोगों ने चार ट्रेड कर लिया है टोटल, जो कि काफ़ी होता है चार ट्रेड।
सो गाइस, जैसा कि देख सकते हो कि अभी तीन बज चुका है और मार्केट कोई भी अच्छा मूवमेंट नहीं किया है, पूरी तरीके से साइडवेज ही रहा है। और हम लोगों ने पहले चार ट्रेड किया था तो मेरा लगभग चार सौ के समथिंग लॉस था और चार ट्रेड किया था लगभग छः सौ रुपये के आसपास लॉस था। तो मैंने एक आध ट्रेड और भी किया है, तो अभी अब मैं आपको पी एन एल आपका दिखा देता हूँ। आप देख सकते हो कि अभी हमारा लॉस कम हो चुका है, रिकवर हमने लॉस कर लिया है, डेढ़ सौ रुपये के लॉस पे आ चुके हैं। और ये वाला जो nifty का है ना, इसमें हमारा लगभग सात सौ छः सौ रुपये के आसपास लॉस हो गया था, तो हमने सारा लॉस इसमें रिकवर कर लिया है, लगभग एटी टू रुपीज़ के लॉस पे हम लोग आ चुके हैं। इसमें हालांकि हम लोग प्लस में आ गए थे, लेकिन मैंने जैसे ही बुक किया तब थोड़ा सा ये माइनस में बुक हो गया, तो कोई बात नहीं है, हमने जो भी लॉस था वो सारा लॉस रिकवर यहाँ पे कर लिया है, ठीक है। आप यहाँ देख सकते हो डेढ़ सौ रुपये के लॉस पे और दो अढ़ाई सौ रुपये के आसपास ब्रोकरेज लगेगा, फिर भी हम लोग का लॉस बहुत ज़्यादा कम हो गया, लगभग छः सात सौ आठ सौ रुपये का लॉस था, वो हम लोग उसको कम करके लगभग तीन चार सौ रुपये के आसपास कर चुके हैं, ठीक है। तो ये लास्ट वाला जो ट्रेड मैंने किया उसका मैंने रिकॉर्ड किया, लेकिन वो अच्छे से रिकॉर्ड नहीं हुआ, वो रुक रुक के वो वीडियो चल रहा था, तो इसी वजह से मैं वो वीडियो को ऐड नहीं कर रहा हूँ। और वीडियो भी बहुत बड़ा हो जाता अगर उसको ऐड करता था। हालांकि मैंने फ़ोन में रिकॉर्ड किया है, तो उस वीडियो को जो लॉस रिकॉर्ड वाला जो वीडियो है ना, वो मैं अपने शॉर्ट्स वाले शॉर्ट्स पे डाल दूँगा, आप शॉर्ट्स पे जाके देख लेना मैंने कितना का उसमें लॉस किया था और कैसे वो रिकवर किया है, तो वो शॉर्ट्स वाले वीडियो में आप लोग जाके देख लेना। फिलहाल ये फाइनली आप देख सकते हो कि हमारा जो लॉस है यहाँ पर आप देख सकते हो डेढ़ सौ रुपया लॉस हो चुका है। पहले जो कि यहाँ पे छः सौ रुपये साढ़े छः सौ रुपया लॉस हो चुका था, उसको हमने पूरा लॉस को रिकवर कर लिया है। और चार ट्रेड किया है, चार या पाँच ट्रेड हुआ है, अढ़ाई सौ रुपये के आसपास ब्रोकरेज लगेगा, फिर भी लगभग चार सौ रुपये के आसपास हम लोग आज लॉस में ही हैं। कोई बात नहीं है, बड़ा लॉस से हम लोग थोड़ा सा रिकवर हो चुके हैं, जो कि आठ नौ सौ रुपये के आसपास का लॉस था, तो उसका आधा हमारा लॉस हो चुका है। ब्रोकरेज ही थोड़ा सा ज़्यादा देना पड़ रहा है और कुछ नहीं, लॉस तो हमारा कम है लेकिन ब्रोकरेज हमारा दो अढ़ाई सौ रुपये के आसपास हो गया है, तो कोई बात नहीं है। चलिए, अगर आप लोग को वीडियो हमारा पसंद आया आज का, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और हमारे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कीजिएगा। अगर आप लोगों ने नहीं किया तो कोई भी प्रॉब्लम हो तो इंस्टाग्राम पे मैसेज कीजिए, मैं वहाँ पे सभी लोगों को रिप्लाई करता हूँ। अगर आप लोगों ने कोई डीमेट अकाउंट डाउनलोड नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ से जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।